नमस्कार, निवेश का राशिफल विद chirag daruwala, आपका स्वागत है खास प्रोग्राम में। अक्टूबर के लिए जानिए अपनी राशि के हिसाब से निवेश का बेस्ट सॉल्यूशन, साथ ही जीवन से जुड़ी और भी प्रश्नों के जवाब। सबसे पहले स्वागत करिए Celebrity astrologer chirag daruwalla है हमारे साथ। तो चिराग जी, सबसे पहले इस महीने का थोड़ा ग्रहों की स्थिति और उसके हिसाब से मार्केट की स्थिति समझ लें, फिर राशियों पर आते हैं।
श्री गणेशाय नमः। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद रखते हैं कि आप सब बहुत मजे में होंगे। दोस्तों, नवरात्रि शुरू होने वाली है। मैं आप सभी दोस्तों को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं देता हूं। हम सबसे पहले ग्रहों की बात करते हैं तो ग्रहों की स्थिति महीने की शुरुआत में मंगल जो है वो मिथुन राशि में रहेंगे और सूर्य जो है वो कन्या राशि में होंगे, जबकि बुध कन्या राशि में और शुक्र tula raashi में होंगे। शनि कुंभ राशि में है और बृहस्पति वृषभ राशि में, जिसके कारण शेयर बाजार में स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। लार्ज कैप और मिड कैप शेयर्स में रैली बरकरार रहेगी। 9 तारीख को बृहस्पति जो है वृषभ राशि में वक्री होंगे और 10 तारीख को बुध tula raashi में प्रवेश करेंगे, जिसके कारण मार्केट थोड़ा वॉलेटाइल रह सकता है, परंतु इन्वेस्टर्स जो है उनका जो उत्साह है वो बना हुआ रहेगा। 13 तारीख को शुक्र वृश्चिक राशि में प्रवेश करेंगे। इस समय सेंसेक्स और जो निफ्टी है वो टॉप हाई पर देखने को मिल सकते हैं। फॉरेन इन्वेस्टमेंट और बढ़ोतरी भी आपको देखने को मिलेगी। 17 तारीख को सूर्य है tula raashi में गोचर करेंगे, जिसके कारण लार्ज कैप शेयर्स में अच्छा रिटर्न्स देखने को मिलेगा। गोल्ड और सिल्वर में भी तेजी देखने को मिल सकती है। इस महीने steel sector, infrastructure sector, energy sector, sugar sector, pharma sector, banking sector, cement sector आदि में भी वृद्धि देखने को मिलेगी। म्यूचुअल फंड्स में लार्ज कैप, मिड कैप और इंडेक्स फंड्स अच्छा परफॉर्म करेंगे। गोल्ड और सिल्वर में निवेश के लिए बहुत ही अच्छा रिटर्न आपका को मिल सकता है, तो इस चीज के ऊपर आप जरूर से ध्यान दीजिएगा।
जी, तो ये रहा आपके सामने महीने का एक बेसिक खाका, ग्रहों और नक्षत्रों के हिसाब से कौन सा ग्रह कहाँ होगा, फिर क्या ट्रांजिशन होगा उसके हिसाब से। और ये महीना तो वैसे भी खास है, जैसा कि चिराग ने आपको बताया, नवरात्रि का ये महीना है। तो चिराग, शुरू करें राशियों के हिसाब से राशिफल का सफर। शुरुआत कहाँ से करें?
<clears throat> हम शुरुआत करते हैं पहली राशि मेष राशि से। गणेश जी कहते हैं कि मेष राशि वालों, स्टील सेक्टर और पावर सेक्टर में आपने किया हुआ जो निवेश है वो बेहतरीन रहेगा। पास्ट में अगर कोई निवेश किया हुआ था तो उसका रिटर्न भी आपको अच्छा मिल सकता है। स्मॉल कैप और मिड कैप शेयर्स आपको अच्छे फायदे कराएंगे। निवेश संबंधित योजनाएं भी बहुत सफल रहेंगी। बिजनेस में भी आपको तरक्की देखने को मिल सकती है। अच्छे इन्वेस्टर्स आपको मिलेंगे। इस महीने जो आपकी आर्थिक स्थिति है उसमें अच्छा सुधार देखने को मिलेगा। क्या उपाय करना है? प्रत्येक गुरुवार को गाय माता को आपको गुड़ खिलाना है और अगर रोज खिला सकते हैं तो बहुत ही बेहतरीन है, पर गुरुवार को अवश्य खिलाएं मेष राशि वालों, आपको जरूर से फायदा देखने को मिलेगा। जीवन में पॉजिटिविटी बरकरार रहेगी। दूसरी राशि वृषभ राशि। गणेश जी कहते हैं वृषभ राशि वालों, शेयर बाजार में निवेश के लिए बहुत ही अच्छा समय है। अगर कुछ इंस्टेबिलिटी चल रही थी तो धीरे धीरे इस महीने आपको अपने जीवन में, प्रोफेशनल लाइफ में, पोर्टफोलियो में स्टेबिलिटी देखने को मिल सकती है। बैंकिंग सेक्टर, फाइनेंस सेक्टर में किया हुआ निवेश बेहतरीन रहेगा और आपका सपना पूरा हो सकता है। आपका सपना था घर खरीदना, तो संपत्ति की खरीदारी आप कर सकते हैं, पर अगर आप लेन देन कर रहे हैं तो सावधानी पूर्वक जांच करें, कुछ इश्यूज हो सकते हैं, लापरवाही नहीं बरतनी है। रिटेल सेक्टर में आपने किया हुआ निवेश बेहतरीन रहेगा, खर्चे बहुत अधिक रहने की संभावना है। वृषभ राशि वालों क्या उपाय कर सकते हैं? हर शनिवार को नहाने के पानी में एक चुटकी हल्दी अवश्य मिलाएं, इससे नेगेटिविटी दूर होगी। शनि देव का भी आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा और आपके जो अच्छे कर्म थे, आपने जो एफर्ट्स दिए थे, उसका अच्छा परिणाम आपको देखने को मिलेगा। वृषभ राशि वालों, महीना आपका बहुत अच्छी तरह से बीतने वाला है। हम आएंगे तीसरी राशि मिथुन राशि। गणेश जी कहते हैं मिथुन राशि वालों, ऑटोमोबाइल सेक्टर, ट्रांसपोर्ट सेक्टर में किया हुआ निवेश अच्छा रहेगा, पर जल्दबाजी में कोई भी फैसला नहीं लेना है। जल्दबाजी में लिया हुआ फैसला नुकसानकारक साबित हो सकता है। सोना चांदी के व्यवसाय में अच्छा लाभ होगा। जो लोग एक्सपोर्ट सेक्टर के साथ जुड़े हुए हैं, जो लोग ट्रेडर्स हैं, कंसल्टेंट्स हैं, प्रॉपर्टी डीलर्स हैं, अच्छा नेटवर्किंग आपका होगा। आप प्रभावशाली लोगों के संपर्क में आ सकते हैं और वो लोग आपको आगे बढ़ने में मददगार साबित होंगे। प्रॉपर्टी में निवेश के लिए समय बहुत अनुकूल है और इंपोर्ट सेक्टर के व्यवसाय में भी अच्छा फायदा आपको मिल सकता है। निश्चित ही आपको सफलता देखने को मिलेगी। मिथुन राशि वालों क्या उपाय कर सकते हैं? हर शुक्रवार को मां लक्ष्मी जी की पूजा अर्चना करें और माता जी को खीर का भोग लगाएं। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः का आप जाप भी कर सकते हैं।
और वहीं रविवार के दिन सूर्य देव को जल चढ़ाएं ब्रास पॉट में और उसमें कुछ चावल अवश्य डालें। आपके जीवन में आ रही बाधाएं, आपके जीवन में आ रही अड़चने, तकलीफें धीरे धीरे कटती जाएगी और जीवन में आगे बढ़ने का आपको मौका मिलेगा। यह महीना आपका बेहतरीन रहेगा और ग्रोथ वाला महीना रहेगा। हम आएंगे चौथी राशि कर्क राशि पर। गणेश जी कहते हैं कि कर्क राशि वालों, रेलवे सेक्टर, इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में किया हुआ जो निवेश है वो बहुत बेहतरीन रहेगा, अच्छा रहेगा। म्यूचुअल फंड में निवेश आपके लिए फायदेमंद साबित होगा। आपको क्या करना है, एक्सपर्ट्स की सलाह लेकर कोई भी प्रकार का निवेश करना है, खुद की नहीं चलानी है। संपत्ति में निवेश के लिए आपको धैर्य रखना है। आप यह कह सकते हैं कि यह जी-, महीना आपके जीवन में कुछ अच्छा बदलाव होने वाला है। अपनी आय बढ़ाने के लिए आपको नए-नए तरीके सोचने हैं, कुछ क्रिएटिव आइडियाज लाने हैं। खर्चों पर नियंत्रण रखने की भी आवश्यकता है। कर्क राशि वालों क्या उपाय कर सकते हैं? हर मंगलवार को गणेश जी की पूजा अर्चना करें, ओम गण गणपताय नमः का जाप करें और गणेश जी को पांच मोदक, पांच गुलाब के फूल अवश्य चढ़ाएं और उनकी आरती करें। इससे क्या होगा, इससे आपका मन शांत रहेगा और जो नई चीज की आपको शुरुआत करनी है उसमें आपको एक जुनून मिलेगा, एक जज्बा मिलेगा और आप यह कह सकते हैं एक आपको पुशअप मिलेगा। यह महीना आपके जीवन में कुछ अच्छा संकेत अवश्य लेकर आएगा। हम आएंगे पांचवी राशि सिंह राशि। गणेश जी कहते हैं सिंह राशि वालों जितना ज्यादा विचार करेंगे उतना स्ट्रेस में रहेंगे। तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट उपाय यह है कि आपको यह महीने ज्यादा विचार नहीं करना है, आपको फ्लो के हिसाब से चलता रहना है। दूसरा, आपकी जो आर्थिक स्थिति है वो पहले से बेहतर रहेगी। आप बहुत स्लोली स्लोली कार्य करते हैं, पर अब आपको थोड़ा स्पीड बढ़ाने की जरूरत है। अब आपका जो माइंड है, क्रिएटिव माइंड है, उसको यूज करने की समय आ चुका है। शेयर बाजार में निवेश से पहले विशेषज्ञों की सलाह अवश्य लें, जरूर से आपको लाभ होगा। लंबी अवधि के निवेश से अच्छी आय होगी। कोई लीगल मसला चल रहा है, कोई प्रॉपर्टी डिस्प्यूट चल रहा है, कोई भी प्रकार का स्ट्रेस है तो उसमें समाधान हो सकता है। कोर्ट केस आपके फेवर में आ सकता है। जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है। बिजनेस में आपको अच्छे ऑर्डर मिल सकते हैं और कोई मनमुटाव चल रहा है प्रेम जीवन में, वैवाहिक जीवन में, तो वो मनमुटाव दूर होगा। अगर पहल करनी है तो वो पहल आपको ही करनी है। सिंह राशि वालों, आपको ज्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है, आपको अपना बेस्ट देना है, आपको बेस्ट अवश्य मिलेगा। क्या उपाय कर सकते हैं? प्रत्येक शनिवार को हनुमान जी को तेल और सिंदूर अर्पण करें और तीन बार अवश्य हनुमान चालीसा सुने। आपको पॉजिटिविटी अपने जीवन में अवश्य देखने को मिलेगी।
हम आएंगे छठी राशि, कन्या राशि। गणेश जी कहते हैं कन्या राशि वालों, आर्थिक स्थिति में थोड़ा सा उतार चढ़ाव आ सकता है, पर आपको जो भी प्लान करना है सोच समझकर प्लान करना है और एक बजट बनाना है। फाइनेंस सेक्टर, इंश्योरेंस सेक्टर में निवेश अच्छा रहेगा। पास्ट में निवेश किया हुआ था जिसका रिटर्न नहीं मिल रहा था, वो रिटर्न आपको यह महीने मिल सकता है। अगर आप एग्जिट करना चाहते हैं तो एग्जिट के लिए भी यह महीना बेहतरीन है। 10 से 15 तारीख के आसपास का समय बहुत बेहतरीन है। सोने में या प्रॉपर्टी में निवेश के लिए थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, जल्दबाजी मत करिए। व्यापार में आपकी जो आमदनी है वो अच्छी होगी, आपको अच्छे पार्टनर्स मिलेंगे, आपका स्ट्रेस लेवल कम होगा। अपना पैसा आपको सोच समझकर निवेश करना होगा। क्या उपाय कर सकते हैं? प्रत्येक शनिवार को कौवे को और शुक्रवार को काले कुत्तों को अवश्य भोजन आप कराएं। इससे क्या होगा, शुक्रदेव और शनिदेव का आशीर्वाद और उनकी कृपा आपके ऊपर बरसी हुई रहेगी और आपके जीवन में अचानक सरप्राइजिंगली आपको कुछ मिल सकता है। एक और चीज, आपको अनएक्सपेक्टेड मॉनेटरी गेन्स भी हो सकता है, तो कृपया उसके ऊपर भी अवश्य विचार करिएगा। अगर पैसा कहीं अटका हुआ है तो वो अटका हुआ पैसा भी आपको मिल सकता है, पर प्लानिंग करके आपको जो भी कार्य करना है यह महीने प्लानिंग करके करना है और किसी के भरोसे नहीं रहना है। इंडिपेंडेंट रहकर कार्य करिए, अवश्य आपको अपने जीवन में पॉजिटिविटी, अवश्य आपको अपने जीवन में ग्रोथ देखने को मिलेगा।
जी, तो ये रहा शुरू की छह राशियों का राशिफल निवेश के हिसाब से और आय के हिसाब से, धन अर्जन के हिसाब से। तो आ, हम ये चाहेंगे कि ये छह राशियों के जो आ, फल बताए हैं चिराग ने, उनको स्क्रीन पर लाया जाए। और इस बीच आ, चिराग से हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो शुभ आ, समय है नवरात्रि का, उसका बेहतर से बेहतर उपयोग हम कैसे कर सकते हैं। चिराग, जरा हमारे दर्शकों को नवरात्रि के लिए आ, कुछ मार्गदर्शन आप करें।
देखिए, नवरात्रि के 9 दिन है। इन 9 दिनों में आप अगर नॉनवेज खाते हैं तो कृपया करके उसे अवॉइड करें। आप जिस भी भगवान में मानते हैं उनके नाम की एक बाधा रखें। और क्या करना है आपको, अगर आप एक टाइम फास्ट रख सकते हैं तो अवश्य रखें माता जी के नाम का। इससे क्या होगा, इससे माता जी की कृपा आपके ऊपर बरसी रहेगी और माता के नौ नौ रूपों का आपको आशीर्वाद अवश्य मिलेगा। और जितना हो सके जरूरतमंद लोगों को मदद करें। विडोस जो विडोज है उनको आप मदद करेंगे, छोटे बच्चों को जो चौराहे पर आपके घर के बाहर, आपके ऑफिस के बाहर जो चौराहे पर जो बच्चे हैं, स्ट्रीट डॉग्स हैं, जितना हो सके उनको मदद करिए, अपनी यथाशक्ति के अनुसार मदद करिए। आप यह कह सकते हैं वो ब्लेसिंग आपको मिलेगी और वो ब्लेसिंग आपको जीवन में कहाँ पहुंचाएगी जो शायद आपको पता भी नहीं हो। तो कृपया करके इतना अवश्य करिए, फिर देखिए कि आपको अपने जीवन में कितना बदलाव देखने को मिलता है।
जी, तो छह राशियों का हाल आपको हमने बताया और साथ ही देखिए नवरात्रि के मौके पर आपको क्या करना चाहिए अवश्य, जिस जो फलदायी होगा वो भी आपको चिराग ने बताया। यहाँ एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुकेंगे। ब्रेक से वापर, वापस आकर वापस छह राशियां जो बची हुई हैं उनके राशिफल आपको बताएंगे। और इस महीने सिर्फ नवरात्रि नहीं है, और भी त्यौहार आने वाले हैं, उन पर भी बातचीत कर लेंगे छोटे से ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है निवेश का राशिफल विद chirag daruwalla में। और अब तक हमने छह राशियों का हाल बताया, बाकी की छह राशियां और उनसे संबंधित फलाफल, मार्केट, निवेश और आपके आय के हिसाब से जानने के लिए फिर से चलते हैं chirag daruwalla के पास। चिराग, शुरू करें।
अब हम आएंगे सातवीं राशि tula raashi. गणेश जी कहते हैं tula raashi वालों, IT sector, technology sector, science sector यानी कि विज्ञान सेक्टर में आपने किया हुआ निवेश जो है वो बेहतरीन रहेगा। जल्दबाजी मत करिएगा। आर्थिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी, लेकिन पैसों के लेन देन से आपको बचना है। व्यापार में मेहनत, परिश्रम जो है आपकी वो आपको अच्छी सफलता दिलवाएगी। व्यवसाय में नए बदलाव, कुछ बदलाव आपको लाने होंगे और वो बदलाव से आपको अच्छा फायदा भी देखने को मिलेगा। व्यवसाय को आगे बढ़ाने में आपको सक्रिय रहना होगा। क्या उपाय कर सकते हैं? प्रतिदिन सुबह गाय को, गाय माता को हरा चारा, हरा घास अवश्य खिलाए। इससे आपको लाभ देखने को मिलेगा और आपका जो स्ट्रेस लेवल है वो अवश्य कम होगा। आठवीं राशि वृश्चिक राशि। गणेश जी कहते हैं वृश्चिक राशि वालों, आपको अपना जो जिद्दीपन है वो दूर करना होगा। ईगो को निकाल फेंकना है, अहंकार को निकाल फेंकना है। जितना हो सके जमीन से जुड़े हुए रहें। व्यापार में फायदा होगा, मुनाफा देखने को मिलेगा। एक्सपांशन के लिए महीना बहुत ही बेहतरीन है। वहीं अगर निवेश की बात की जाए तो automobile sector, energy sector, steel sector में किया हुआ निवेश अच्छा रहेगा। इंश्योरेंस और फाइनेंस सेक्टर में भी आपका जो निवेश है वो अच्छा रहेगा। आपको पोर्टफोलियो में कुछ बदलाव लाने की जरूरत है तो उसके लिए भी आप विचारधारा कर सकते हैं। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को मिलेगा। खर्चे थोड़े कम होने से आप राहत की सांस लेंगे। क्या उपाय कर सकते हैं? जब भी भी संभव हो लाल वस्त्र और लाल चीजों का दान अवश्य करें और इससे क्या होगा, इससे आपको जरूर से कुछ अड़चने हैं, कुछ बाधाएं हैं, वो दूर होंगी और आगे आप अवश्य बढ़ेंगे। नौवीं राशि धनु राशि। गणेश जी कहते हैं धनु राशि वालों, जितना ज्यादा विचार करेंगे उतना ज्यादा आप कंफ्यूजन में रहेंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे। तो विचार करे बिना कार्य करिए। म्यूचुअल फंड में निवेश बेहतरीन रहेगा। आपको अपने करियर में, व्यापार में, प्रोफेशनल लाइफ में ग्रोथ देखने को मिल सकता है। कई स्रोतों से पैसा कमाने का मौका आपको मिलेगा। मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज। अनियंत्रित खर्चों पर आपको ध्यान अवश्य देना होगा। आपको क्या करना है, एक बजट बनाना है और उसके अनुसार ही आपको खर्च करना है। उपाय क्या कर सकते हैं? प्रत्येक गुरुवार को ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः गुरु का यह मंत्र 108 बार आपको जाप करना है। आप फिर देखिए ग्रोथ कितना मिलता है, प्रोफेशनल लाइफ में कितनी तरक्की आपको देखने को मिल सकती है। महीना आपका अच्छी तरह से निकलेगा। हम आएंगे दसवीं राशि मकर राशि। गणेश जी कहते हैं मकर राशि वालों, यह महीना आपके जीवन में एक यू टर्निंग पॉइंट हो सकता है। कई जगह से आपको अपॉर्चुनिटीज मिलेगी, मल्टीपल लोगों से आप मिलेंगे, नेटवर्किंग आपका बढ़ेगा, ट्रैवलिंग यात्रा के बहुत अच्छे योग है। सेहत का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। सीमेंट सेक्टर, स्टील सेक्टर में किया हुआ निवेश अच्छा रहेगा। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार देखने को मिलेगा। अटके हुए पैसे मिल सकते हैं, लेकिन आय के स्रोत आपके अवश्य बढ़ेंगे। करियर के लिहाज से यह साल काफी अच्छा रहेगा, जो शायद आपने विचार भी नहीं किया हो। प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं, बदलाव लाना चाहते हैं, वो हर एक चीज के लिए महीना अच्छा है। आपको खाली अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। किसी से भी कम्युनिकेशन कर रहे हैं, सोच समझ कर करें, कुछ गलत ना आप बोल दे, वरना संबंधों में तिराड़ आ सकती है। म्यूचुअल फंड में भी निवेश अच्छा रहेगा। क्या उपाय कर सकते हैं? जरूरतमंद लोगों को दूध, दही या फिर घी का दान अवश्य करें। मकर राशि वालों, अब आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। यह समय आपका है, आप जीवन में अवश्य आगे बढ़ेंगे, आपका डंका अवश्य आगे बजेगा। महीना आपका अच्छी तरह से बीतेगा। ग्यारहवीं राशि कुंभ राशि। गणेश जी कहते हैं कुंभ राशि वालों, किसी के भरोसे नहीं बैठे रहना है। आप इंडिपेंडेंट है, खुद के ऊपर भरोसा रखकर कार्य करिए। शेयर बाजार में जो निवेश किया था उसका रिजल्ट, उसका जो रिटर्न है वो अच्छा मिलेगा। Power sector, energy sector, gas sector, export sector, pharma sector, इसमें निवेश अच्छा रहेगा। जिन शेयर्स में आपका पैसा रुका हुआ था, अटका हुआ था, उसमें तेजी आ सकती है। घर फिर या कोई प्रॉपर्टी खरीदने का आपका सपना अवश्य पूरा होगा। आपकी आर्थिक स्थिति में उतार चढ़ाव आ सकता है, पर मनोबल जो मेंटली आप है वो मजबूत रहेंगे, यानी आपको चिंता नहीं करनी है। क्या उपाय कर सकते हैं? हर शनिवार शाम को शनिदेव को काले तिल और सरसों का तेल अवश्य चढ़ाएं। शनिदेव की कृपा रहेगी तो कर्मों का फल मिलेगा और आपको हर एक इंसान के लिए अच्छा सोचना है। बारहवीं राशि मीन राशि। गणेश जी कहते हैं मीन राशि वालों, ये महीने की शुरुआत में निवेश के लिए बहुत ही सही समय है। बैंकिंग और it sector में अच्छा मुनाफा आपको मिलेगा। म्यूचुअल फंड में किया हुआ निवेश में आपको थोड़ा सा बदलाव लाना पड़ सकता है। नौकरी में अच्छा प्रमोशन, इंक्रीमेंट मिल सकता है, अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। नया व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यह महीना बहुत ही बेहतरीन है। लोन लेने के लिए भी यह एक बहुत ही अच्छा समय है।
आप क्या कर सकते हैं उपाय में, रोजाना सूर्य देव को जल चढ़ाएं और 21 बार गायत्री मंत्र का जाप अवश्य करें। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। उम्मीद रखते हैं आप हमारे सजेशंस अवश्य फॉलो करेंगे। आपको अपने जीवन में गणेश जी का आशीर्वाद अवश्य मिलेगा, कृष्ण भगवान का, विष्णु जी का और श्रीनाथ जी महाराज का आशीर्वाद आपको अवश्य मिलेगा। खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए। श्री गणेशाय नमः।
जी, तो ये थे सुझाव chirag daruwalla के राशि के हिसाब से आपके, आपकी कमाई के लिए, आपकी बचत के लिए और आपके निवेश के लिए। साथ ही हमेशा ये याद रखें कि कमाई, बचत और निवेश का जो भी फैसला आप लेते हैं वो एक अध्ययन के बाद लीजिए, क्योंकि इसमें जोखिम शामिल होते हैं। चिराग, आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम में आने के लिए, हमसे जुड़ने के लिए। फिलहाल इतना ही,
श्री, श्री गणेशाय नमः।
नमस्कार।